नमस्कार दोस्तों, Sm classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। मैं अभिषेक। हम पढ़ रहे थे mp gk को जिला वाइज। हमने शुरू किया था bhopal संभाग से। हमने पढ़ा पिछली क्लास में bhopal जिले के बारे में। आज हम bhopal संभाग का ही अगला जिला राजगढ़ जिले को पढ़ने वाले हैं। हम बात करें राजगढ़ जिले की, तो राजगढ़ जिले का गठन 1948 में किया जिले के रूप में। बात करें जिला मुख्यालय राजगढ़ में स्थित है। ये किस संभाग के अंतर्गत आता है? राजगढ़ जिला bhopal संभाग के अंतर्गत आता है। bhopal संभाग के अंतर्गत आता है। हम बात करें इसके क्षेत्रफल की, तो इसका क्षेत्रफल है 6153 वर्ग किलोमीटर। आगे हम चलें, 2011 की जनगणना के अनुसार राजगढ़ जिले की जो जनसंख्या है वो है 15,45,814। क्या है ये जनसंख्या? हम बात करें यहाँ के जनसंख्या घनत्व की, जनसंख्या घनत्व, तो जनसंख्या घनत्व यहाँ पर है 251 प्रति वर्ग किलोमीटर। कितना है? 251 प्रति वर्ग किलोमीटर। हम आगे चलें, यहाँ की बात करें लिंगानुपात की, तो लिंगानुपात यहाँ का है 256, लिंगानुपात है 956। आगे चलें यहाँ पे, तो साक्षरता दर, साक्षरता दर है यहाँ की 61.2%। कितनी है? 61.2%। चलिए, 1948 में इसका जिले के रूप में गठन हुआ है, bhopal संभाग के अंतर्गत आता है। क्षेत्रफल है 6153 वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या है 15,45,814, जनसंख्या घनत्व है 251 प्रति वर्ग किलोमीटर, लिंगानुपात है 956, साक्षरता दर है यहाँ की 61.2। आगे चलें तो राजगढ़ जिले से होकर कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरे हैं? तो राजगढ़ जिले से दो राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरे हैं, वो है NH 12 और NH 03, national highway 12 और नेशनल हाईवे 03। हम आगे चलें, देखिए राजगढ़ जिले की सीमा किन किन के साथ लगती है। तो राजगढ़ जिले की सीमा एक तो लगती है राजस्थान राज्य के साथ। हम आगे आए तो फिर आगर मालवा, फिर शाजापुर, सीहोर, bhopal और गुना। कितनों से लगती है? तो एक राजस्थान राज्य के साथ लगती है। हम बात करें राजगढ़ की सीमा कितने जिलों के साथ लगती है, तो आगर मालवा, शाजापुर, सीहोर, bhopal और गुना। हम बात करें आगे, राजगढ़ जिले की प्रमुख नदियां कौन कौन सी है? प्रमुख नदियां तो एक तो नेवज, आपकी सोनार नदी, काली सिंध, और पार्वती, ये चार नदियां इस जिले की प्रमुख नदियां हैं। हम बात करें नेवज की तो पुराणों में इसका नाम निर्विंध्या कहा गया है। निर्विंध्या, निर्विंध्या इसको कहा गया। तो किस नदी का प्राचीन नाम निर्विंध्या है या निर्विंध्या के नाम से कौन सी नदी प्रख्यात थी? तो वो है आपकी नेवज। चलिए आगे चलें, बात करें राजगढ़ जिले में कितनी तहसीलें हैं तो राजगढ़ जिले में 7 तहसीलें आती हैं। तो राजगढ़ जिले में 7 तहसीलें आती हैं, देख लेते हैं कौन सी है। एक है आपकी राजगढ़, ब्यावरा, नरसिंहगढ़, पचोर, उसके बाद फिर सारंगपुर, जीरापुर और खिलचीपुर। कितनी हो गई? राजगढ़, ब्यावरा, नरसिंहगढ़, पचोर, सारंगपुर, जीरापुर, खिलचीपुर, ये 7 तहसीलें राजगढ़ जिला के अंतर्गत आती हैं। हम बात करें राजगढ़ जिले के विकासखंड कितने हैं तो इसमें 6 विकासखंड हैं। हम पचोर को हटा दें तो ये 6 विकासखंड इस जिले में आते हैं। कौन से जिले में? राजगढ़ जिले में। तो ये तो हो गए कुछ प्रमुख बातें। हम आगे आए तो पूछा जाता है राजगढ़ जिले का प्राचीन नाम या राजगढ़ शहर का प्राचीन नाम क्या था? तो राजगढ़ जिले का प्राचीन नाम झनझनीपुर था। झनझनीपुर, झनझनीपुर था। राजगढ़ जिला जो है वो भील जनजाति के द्वारा बसाया गया था। राजगढ़ जिला का प्राचीन नाम जो है, पुराना नाम वो है झनझनीपुर, जिसको भील जनजाति के द्वारा बसाया गया था। बात है सन 1640 ईस्वी की। तब हमारे परमार वंश के राजा, जिनका नाम है राजा रावत मोहन सिंह, राजा रावत मोहन सिंह ने भीलों को हराकर राजगढ़ जिले को अपनी राजधानी बनाया था। इसी दौरान राजा रावत मोहन सिंह ने यहाँ पे कुछ प्रसिद्ध महलों का निर्माण किया, जिनमें से विनय विलास महल, रंग महल, नरसिंह महल, उसके बाद फिर इंद्र महल, बादल महल आदि महलों का निर्माण करवाया। बात करें 1681 की, तो नरसिंहगढ़ रियासत से अलग होकर एक नई रियासत बनी जिसको कहा गया नरसिंहगढ़ रियासत, जिसने अपनी राजधानी नरसिंहगढ़ को ही बनाया। 81 में नरसिंहगढ़ रियासत बनी राजगढ़ रियासत से अलग होकर, जिसने अपनी राजधानी नरसिंहगढ़ को ही बनाया। हम देखेंगे हर एक तहसील की कुछ प्रमुख स्थल, लेकिन उसके पहले हम आगे चलें तो प्रश्न आता है कि मध्य प्रदेश का या देश का पहला जिला जिसने मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित की, तो देश का पहला जिला जिसने जिला स्तर पर मानव विकास रिपोर्ट, देश का पहला जिला स्तर पर मानव विकास रिपोर्ट बनाने वाला जिला राजगढ़ जिला। हम आगे चलें और सर्वाधिक रेगिस्तान वाला जिला, सर्वाधिक रेगिस्तान वाला जिला भी कौन सा है? तो वो राजगढ़ जिला है। आगे चलें हम, राजगढ़ जिले के कुछ प्रसिद्ध मंदिर हैं जिनमें से सबसे पहला आता है प्रसिद्ध जालपा माता मंदिर, जिसको भील जनजाति के द्वारा ही बनाया गया जालपा माता मंदिर। तो प्रश्न पूछा गया कि जालपा माता मंदिर कहाँ स्थित है, तो आपका उत्तर होगा राजगढ़ में। राजगढ़ में हम बात करें आगे तो एक खोयरी नामक जगह है जहाँ पर बैजनाथ महादेव का मंदिर है, बैजनाथ महादेव का मंदिर है। राजगढ़ जिले में, राजगढ़ में एक प्रसिद्ध दरगाह है जिसको कहा जाता है बाबा बदक शानी दरगाह, जहां हर वर्ष मार्च के माह में उर्स का आयोजन किया जाता है और जो सांप्रदायिक सद्भावना को दर्शाता है। राजगढ़ में एक परियोजना है जिसका नाम है मोहनपुरा डैम परियोजना, मोहनपुरा डैम परियोजना, मोहनपुरा डैम परियोजना, और ये भी यहीं पर स्थित है। हम आगे चलें, देखें राजगढ़ के बारे में हम एक बार रिवाइज कर लें। 1948 में इसका गठन हुआ, bhopal संभाग के अंतर्गत आता है। 6153 यहाँ का क्षेत्रफल है। जनसंख्या 15,45,814 है। जनसंख्या घनत्व 251 प्रति वर्ग किलोमीटर है। लिंगानुपात 956 है। साक्षरता दर 61.2% है। इसका प्राचीन नाम झंझनीपुर है, जो भील जनजाति के द्वारा बसाया गया था। 1640 में राजा रावत मोहन सिंह ने भीलों को हराकर इसको अपनी राजधानी बनाया। 1681 में नरसिंहगढ़ रियासत इससे अलग होकर अलग रियासत बनी, जिसकी राजधानी नरसिंहगढ़ ही थी। हम आगे चलें और एक और चीज़ कि राजगढ़ जिले का नाम, राजगढ़ का नाम राजगढ़ कैसे पड़ा, तो बात है 1766 ईस्वी की। तब के राजा गज सिंह ने अपने पुत्र राज सिंह के नाम पर राजगढ़ का अपना नाम रखा। राजा गज सिंह ने 1766 में अपने पुत्र राज सिंह के नाम पर राजगढ़ का नाम रखा। यहाँ की प्रसिद्ध नदियाँ हैं नेवज, जिसको निर्विंध्या नाम से भी जाना जाता है, सोनार, कालीसिंध और पार्वती। राजगढ़ जो है एक राजस्थान राज्य के साथ सीमा लगाता है। इसके आसपास के जिले हैं आगर मालवा, शाजापुर, सीहोर, bhopal, गुना। हम आगे चलें, इसकी 7 तहसीलें हैं: राजगढ़, ब्यावरा, नरसिंहगढ़, पचोर, सारंगपुर, जीरापुर, खिलचीपुर। इसके 6 विकास खंड हैं: राजगढ़, ब्यावरा, नरसिंहगढ़, सारंगपुर, जीरापुर, खिलचीपुर। हम बात करें तो राजा रावत मोहन सिंह ने यहाँ पे कुछ महलों का निर्माण करवाया, जिनमें विनय विलास महल, रंग महल, नरसिंह महल, इंद्र महल और बादल महल हैं। हम आगे चलें, यहाँ पे राजगढ़ में प्रसिद्ध जालपा माता मंदिर स्थित है। यहाँ पे खोरी में बैजनाथ महादेव का प्रसिद्ध मंदिर है। यहाँ पे एक प्रसिद्ध दरगाह, जिसका नाम है बाबा बदख्शानी दरगाह, जहाँ पे प्रतिवर्ष उर्स का आयोजन किया जाता है। चलिए हम आते हैं ब्यावरा पर। इसी एक तहसील है ब्यावरा। अब राजगढ़ से दो प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग निकले हैं, NH 12 और NH 3, और ये दोनों ही आकर जहां मिलते हैं वो जिला है राजगढ़, और जो दोनों एक दूसरे आके जहां काटते हैं वो ब्यावरा है। तो राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा, क्या बोल रहा हूं मैं, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कहाँ स्थित है? राजगढ़ जिले में स्थित है। और कहाँ? ब्यावरा में। तो राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा भी राजगढ़ जिले में है और जो आके मिलते हैं जहां पर वो ब्यावरा है। प्रसिद्ध अंजनी लाल मंदिर, अंजनी लाल मंदिर कहाँ स्थित है? ब्यावरा में स्थित है। ब्यावरा के समीप ही घुरेल नामक जगह है, घुरेल नामक जगह है जहां पर पशुपतिनाथ का मंदिर स्थित है। पशुपतिनाथ मंदिर भी कहाँ है? राजगढ़ जिला में है और घुरेल में है। हम आगे चलें ब्यावरा के आगे नरसिंहगढ़ में ही, तो प्रश्न आता है कश्मीर मालवा क्या है? कश्मीर मालवा नाम से कौन सा जगह फेमस है, प्रसिद्ध है? तो नरसिंहगढ़ को कश्मीर मालवा कहा जाता है, जो राजगढ़ जिले के अंतर्गत आता है। यहीं पर दो तालाब है जिनका नाम है परशुराम तालाब, एक और है अर्जुन तालाब। यहाँ पे प्रसिद्ध महादेव के मंदिर भी है जिसका नाम है कपिलेश्वर महादेव, एक है टोपिया महादेव जिसको आप कहते हैं बैजनाथ महादेव। एक और जगह यहाँ पे स्थित है, एक और चीज यहाँ पर है जिसको हम जानते हैं चिड़ी खो, चिड़ी खो अभ्यारण्य। चिड़ी खो अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? राजगढ़ जिले में स्थित है। और कहाँ पे? नरसिंहगढ़ के समीप। और चिड़ी खो अभ्यारण्य के समीप ही दो अभ्यारण्य और हैं जिसका नाम है जामुन खो और एक है अंधयार खो। चलिए नरसिंहगढ़ के बारे में पढ़ा। कश्मीर मालवा के नाम से कौन सा है? नरसिंहगढ़ को जाना जाता है। मालवा है कश्मीर, कश्मीर मालवा का कश्मीर भी कौन है? नरसिंहगढ़ है। हम बात करें यहाँ पे तालाब है, परशुराम तालाब कहाँ स्थित है? नरसिंहगढ़ में। अर्जुन तालाब ही नरसिंहगढ़ में है। कपिलेश्वर महादेव नरसिंहगढ़ में है। टोपिया महादेव, बैजनाथ महादेव भी नरसिंहगढ़ में है। चिड़ी खो अभ्यारण्य भी नरसिंहगढ़ के पास स्थित है और वहीं पर ही जामुन खो और अंधकार खो भी स्थित हैं। चलिए आते हैं सारंगपुर पर। तो यहाँ पर बाज बहादुर और रानी रूपमती की प्रेम गाथाओं से जुड़ा स्मारक भी है और रानी रूपमती का मकबरा भी है। और रानी रूपमती का जो मकबरा है वो कौन सी शैली में है? पुरा शैली में। पुरा शैली में बना हुआ रानी रूपमती का मकबरा कहाँ स्थित है? राजगढ़ जिला में स्थित है, सारंगपुर में है। एक और प्रसिद्ध मंदिर है सारंगपुर के निकट जिसको आप जानते होंगे, भैंसवा माता मंदिर।
प्रसिद्ध मंदिर भैंसवा माता मंदिर कहाँ पर है? राजगढ़ जिले में है, सारंगपुर के निकट। चलिए आते हैं जीरापुर पर। जीरापुर में हम बात करें चापी डैम, चापी डैम, चापी डैम कहाँ पर है? राजगढ़ जिला में स्थित है, जीरापुर के निकट। प्रसिद्ध वेंकटेश मंदिर, प्रसिद्ध वेंकटेश मंदिर कहाँ स्थित है? जीरापुर में स्थित है। ठीक है, चलिए हम आगे चलें और बात करें खिलचीपुर की, तो आता है प्रसिद्ध शनिदेव मंदिर कहाँ स्थित है? शनिदेव मंदिर, तो शनिदेव मंदिर कहाँ स्थित है? शनिदेव मंदिर, प्रसिद्ध शनिदेव मंदिर राजगढ़ जिला में स्थित है और कहाँ पर है? खिलचीपुर के पास, खिलचीपुर में ही स्थित है। चलिए, ये तो हमने पढ़ा कि हर एक जो है तहसील से क्या क्या चीज़ प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध स्थल, और वो किसके अंतर्गत आते हैं? राजगढ़ जिला के अंतर्गत आते हैं। चलिए आगे बढ़े, हमने राजगढ़ जिले के बारे में पढ़ा और देख लेते हैं और अन्य प्रमुख स्थल जो राजगढ़ जिले में आते हैं। हमने पशुपतिनाथ मंदिर देखा, ब्यावरा के आगे घुरेल पहाड़ी पर स्थित है। श्यामजी शाखा की छतरी है ना, श्यामजी छतरी कहाँ पर है? राजगढ़ जिला में है। छावड़ा की गुफा है, किस जिले में स्थित है? राजगढ़ जिले में स्थित है। हनुमान मंदिर भामगढ़ कहाँ स्थित है? राजगढ़ जिले में स्थित है। तो मित्रों, हमने पूरे राजगढ़ जिले को देखा, उनके प्रमुख स्थल, प्रसिद्ध जगहों के बारे में देखा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए, हमें बताइए कि आपको कैसा लगा। चलिए मिलते हैं आपको अगली क्लास में। धन्यवाद।